तो दोस्तों आज ट्वेंटी थर्ड फरवरी 2024 बाजार में आज बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 एकदम से गैप ओपनिंग दिया, उसके साथ साथ अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया, क्लोजिंग दिया थोड़ा सा नीचे आके 22,212 पॉइंट पे एकदम फ्लैट पे, मतलब क्लोजिंग के समय कोई बहुत बड़ा ना तेजी ना गिरावट हमें देखने को मिला। खैर बात करेंगे इस वीडियो पे शेयर मार्केट से रिलेटेड बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारी, आज दिन का पूरा पूरा अपडेट आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफएसडीएस का डेटा और most important part market prediction, वो हम इस वीडियो में कवर नहीं करेंगे बिकॉज कल परसों सैटरडे संडे बाजार क्लोज रहता है। मंडे जब बाजार ओपन होगा ध्यान से सुनना, उसके ठीक पहले संडे रात की साढ़े दस की वीडियो, उसमें दोस्तों हम फिर से कवर करेंगे मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट। क्लियर? तो आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया कि आज निफ्टी 50 जिस लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया उसके ऊपर बेस करके अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे किस तरह मूव कर सकता है। तो दोस्तों इस न्यूज़ को कवर किया एक ब्रोकरेज की द्वारा एक एनालिस्ट ने, इनके अकॉर्डिंग आज निफ्टी 50 जिस लेवल पे क्लोजिंग दिया उसके ऊपर बेस करके थोड़ा सा कंसोलिडेट कर सकता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया। साथ में कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स, रेजिस्टेंस, सपोर्ट भी मेंशन किया। अगर निफ्टी को ऊपर की तरफ बढ़ना है तो उस केस में 22,250 इस लेवल को ब्रेकआउट देना पड़ेगा, तभी जाके पॉसिबिलिटी है। अगर नीचे की तरफ गिरावट हुआ उस केस में यहाँ पे आप देख सकते हो 22,000 के आसपास एक बढ़िया सपोर्ट भी है और लगातार यहाँ पे मेंशन किया कि 22,100 से लेके 22,130 पे डिमांड जोन है, मतलब लगातार यहाँ पे आ रहा है, निफ्टी में फिर से बाउंस बैक देखने को मिला। खैर ये तो हमने देख लिया आपकी इकोनॉमिक टाइम की वेबसाइट में जो एनालिस्ट ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा। अभी हम बात करेंगे मनी कंट्रोल की वेबसाइट में एक दूसरे एनालिस्ट ने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा। यहाँ पे देखिए technical view, consolidation and minor profit booking can be ruled out next week with support 21,900। तो इनके तरफ से मेंशन किया कि देखिए कंसोलिडेशन हमने देखने को मिला, माइनर प्रॉफिट बुकिंग भी हुआ, बट स्टिल देखिए निफ्टी 50 जो है 21,900 22,000 के अराउंड हमने देखा बहुत बार सपोर्ट भी मिला इसी ट्रेडिंग वीक के भीतर भीतर। तो वही स्टेटमेंट इन्होंने दिया कि थोड़ा कंसोलिडेशन भी हो सकता है, बट हाँ निफ्टी रुकेगा नहीं, ऊपर की तरफ भी मूव करेगा। ऊपर की तरफ जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस या नेक्स्ट टारगेट मेंशन किया 22,500 के आसपास। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। इसके बीच में थोड़ा सा मैं बोलूंगा नेगेटिव अपडेट है। इंडिया की फॉरेक्स रिजर्व लास्ट दो ट्रेडिंग वीक पे लगातार गिरावट देखने को मिला। लास्ट ट्रेडिंग वीक पे भी हमने देखा था, अपडेट दिया था, थोड़ा बहुत ड्रॉप हुआ था। आज की डेट पे जो एकदम लेटेस्ट अपडेट है, मतलब इसी ट्रेडिंग वीक का, इसमें भी थोड़ा बहुत हमें ड्रॉप डाउन देखने को मिला, ज़्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ 1.13 बिलियन डॉलर के आसपास थोड़ा ड्रॉप हुआ और हो चुका है 616.10 बिलियन डॉलर के आसपास। अब देखिए कभी कभार ऐसा होता है कि इंडियन करेंसी को एक स्टेबल पोजीशन में मेंटेन करने के लिए, रखने के लिए जो सेंट्रल बैंक है यानी आरबीआई थोड़ा बहुत यूटिलाइज कर दिया था, ठीक है। तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं, जैसे एक स्टेबल पोजीशन पे आ जाता है फिर से उसमें स्पाइक देखने को मिलता है, मतलब फॉरेक्स रिजर्व के अंदर। उसके साथ साथ देखिए एक बहुत बड़ा रेटिंग एजेंसी कंपनी, अक्सर आपने देखा कि रेटिंग एजेंसी कंपनी कोई बड़े बैंक को, बड़े कंपनी को टारगेट करते हैं, ठीक वैसे ही दोस्तों एक ग्लोबल बहुत बड़े rating agency company Goldman Sachs ने डाउनग्रेड किया। जैसे कि मैं थंबनेल के ऊपर मेंशन किया ना कि ये तीनों कंपनी के मतलब तीनों बैंक की शेयर के ऊपर आपका नज़र होना चाहिए, तो एक्चुअली ये तीन बैंक है और इसमें तो दो तो आपका ऑब्वियसली निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा है, एक हो गया आपके एसबीआई, दूसरा हो गया आईसीआईसीआई बैंक और तीसरा हो गया येस बैंक। ये निफ्टी का बैंक नहीं है बट स्टिल इसके ऊपर भी आपका नज़र होना चाहिए, बिकॉज यहाँ पे दोस्तों गोल्डमैन सैच द्वारा डाउनग्रेड किया और गोल्डमैन सैच की इंपैक्ट थोड़ा बहुत आपको नेगेटिव भी देखने को मिलता है। अक्सर आपने देखा कि कोई ब्रोकरेज जब कवर करता है, खास करके ग्लोबल ब्रोकरेज की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, डोमेस्टिक नहीं, ग्लोबल ब्रोकरेज, तो उसका इंपैक्ट हमें नेक्स्ट डे इंस्टेंटली देखने को मिलता है। तो आई थिंक कि अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो ये सारे शेयर में नेक्स्ट डे गिरावट भी होने का पॉसिबिलिटी है। नेक्स्ट दोस्तों काफ़ी अच्छी अपडेट है, खास करके टेक्सटाइल सेक्टर की इन्वेस्टर्स के लिए, जो सारी कंपनी हमने देखा जैसे कि trident वगैरह में इन्वेस्ट किया जो सारे इन्वेस्टर, उनके लिए अच्छी अपडेट है। एक बहुत बड़े एनालिस्ट और उसके साथ साथ टॉप ऑफिशियल यहाँ पे आप देख सकते हो मेंशन किया, textile sector to attract 95,000 crore investment in 4 to 6 years. तो बहुत ही पॉजिटिव अपडेट आया कि इनके अकॉर्डिंग 95,000 करोड़ का दोस्तों इन्वेस्टमेंट आ सकता है टेक्सटाइल सेक्टर में नेक्स्ट 4 से 5 साल के भीतर भीतर। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों आज की डेट पे फिर से हमें IREDA की शेयर में लोअर सर्किट देखने को मिला। तो देखिए IREDA के ऊपर ना मेरे बात को अच्छे सुनना, बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आया, तो मैंने सोचा कि ये वीडियो मैं कवर करूंगा तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगा। अब देखिए कल सैटरडे है, पूरा मार्केट क्लोज, ठीक है, तो मेरे बात को अच्छे सुनना, कल रात की 10:30 वाली वीडियो में डिटेल में पाई टू पाई एकदम जितने भी अपडेट्स है, क्या आपका फॉरवर्ड स्ट्रेटजी हो सकता है, सब कुछ हम कवर करेंगे। और आप सभी को सिर्फ इतना ही रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना, और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो जरूर आएगा, बट ये वीडियो दोस्तों कभी मिस मत करना कल की डेट पे। एक और छोटा सा अपडेट मैं आपको देखा दिखाता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि गिरावट थोड़ा और भी जा सकता है, बिकॉज आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद लगभग 24 लाख से ज़्यादा शेयर सेलिंग साइड में एम ऑर्डर लग चुका है। छोटा मोटा क्वांटिटी नहीं, 24 लाख मतलब एम ऑर्डर की सिनेरियो पे बहुत ज़्यादा ही है। बट हाँ, एट द सेम टाइम ये बात भी सही है कि आज की डेट में डिलीवरी काफ़ी अच्छा देखने को मिला, ऑलमोस्ट 1.5 करोड़ वॉल्यूम ज़्यादा नहीं था, बट डिलीवरी का रेट एक्चुअली आज काफ़ी बढ़िया था, ऑलमोस्ट 85.28%, यानी इसमें आज खूब माल उठाया गया है, ठीक है, IREDA के अंदर। बाकी दोस्तों आपका क्या विचार है कमेंट करके बताइए। और कल रात की जो 10:30 की वीडियो आएगा IREDA के ऊपर इंडिविजुअल वीडियो, ठीक है, वो कतई मिस मत करना, आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा जरूर देखना, बहुत वाइटल होने जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए थोड़ा सा घूम के आते हैं यूएस मार्केट से। यूएस मार्केट में थोड़ा सा बहुत हमें वॉलेटिलिटी देखने को मिला आज इंडियन मार्केट की तरह, जैसे कि आप देख सकते हो अभी समय हुआ है बारह बज के नौ मिनट यूएस में zero point four zero percent अभी डाउ जोन्स ऊपर पहुंच चुका है, मतलब थोड़ा सा हमें पॉजिटिव में देखने को मिला। नैस्डैक की बात करें एट द सेम टाइम थोड़ा सा हमें देखिए शुरुआत में थोड़ा बहुत गिरावट हुआ था, ध्यान से देखना, यहाँ पे शुरुआत में हुआ था पॉजिटिव, उसके बाद देखिए करेक्शन हुआ, फिर देखिए एकदम से तेज़ी। तो अगर आज रात में पॉजिटिव में क्लोजिंग हो गया तो आई थिंक कि फिर से एक उम्मीद बनेगा कि मंडे के दिन सब कुछ ठीक ठाक रहा, बाजार में एक अच्छा रिकवरी हो सकता है। बट स्टिल देखिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी आज हमने देखा, बार बार रेजिस्टेंस मिल रहा था, बट स्टिल यहाँ पे एक चांस है, ठीक है। बाकी बात करें कि ये बात भी सही है कि यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील बीच में बहुत ज़्यादा स्पाइक कर गया था, बहुत ऊपर पहुँच गया था, तो यहाँ पे आज काफ़ी अच्छा ड्रॉप डाउन देखने को मिला, लगभग वन पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट आप देख सकते हो, अभी चेंज हो रहा है मिनट में, तो लगभग डेढ़ परसेंट ज़्यादा अभी तो फिलहाल बॉन्ड डील में गिरावट देखने को मिली, जो कि बहुत अच्छी बात है। और ये मैं चाहूँगा कि यूएस की 10 साल की बॉन्ड डील है ना, 4 के नीचे आ जाए, 3.9, 3.8, ये एकदम परफेक्ट रहेगा, ठीक है, एक मार्केट की ग्रोथ के लिए, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें ब्रेंट क्रूड के अंदर, चलिए थोड़ा रिफ्रेश कर लेता हूँ। यहाँ पे one point one, sorry, one point nine one percent drop हुआ, तो यहाँ पे भी देखिए काफ़ी अच्छी अपडेट आ रहा है, बिकॉज क्रूड ऑयल की प्राइस बढ़ना बिल्कुल ही अच्छी बात नहीं होता। उसके बाद बात करें इंडियन मार्केट की कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज, जैसे कि विप्रो लिमिटेड के शेयर 0.79% ऊपर पहुंच चुका अभी। इन्फोसिस एरियर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा सा करेक्शन हुआ 0.66% के आसपास, बट इसके बीच में एच डी एफ सी बैंक की शेयर होल्डर के लिए अच्छी अपडेट है, एडीआर वर्जन पे लगभग 0.26% की तेज़ी और आईसीआईसीआई बैंक की शेयर में लगभग 1% के आसपास हमें ड्रॉप देखने को मिला। बाकी बात करें देखिए गिफ्ट निफ्टी, और ये जो अपडेट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ना, दस बज के छब्बीस मिनट का लेटेस्ट अपडेट है। गिफ्ट निफ्टी भाई साहब थोड़ा सा ऊपर है 22,280 पॉइंट पे, यानी आज निफ्टी 50 जिस लेवल पे क्लोजिंग दिया लगभग देखा जाए 70-65 पॉइंट ऊपर ही ट्रेड करे गिफ्ट निफ्टी। अब चलिए थोड़ा सा हम देख लेते हैं एफएसडीएस का डेटा, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा, ये वीडियो अपलोड करने से पहले ऑलरेडी मैं 4 इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड कर चुका हूं इस चैनल के ऊपर। अगर आपने नहीं देखा या कोई भी आपके पास टेक्निकल इश्यूज की वजह से नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा, प्लीज़ एक बार चैनल पर विजिट कीजिए, चेकआउट जरूर करना, ठीक है। ये चारों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आज एफ एस द्वारा दोस्तों बहुत दिनों बाद काफ़ी अच्छा परचेज दिखने, ना केवल एफ एस बल्कि डी एस द्वारा भी आज परचेज देखने को मिला। एक्चुअली आज बड़े इन्वेस्टर्स ने खूब माल उठाया। कितना? डी एस ने 176 करोड़ का नेट वैल्यू बाइंग किया और एफ एस ने 1276 करोड़ का नेट वैल्यू बाइंग किया। तो मतलब आज बड़े इन्वेस्टर्स द्वारा खरीदारी देखने को मिला। बाकी बात करें देखिए इसराइल और हमास के बीच में वही पुराने चीज़ चल रहा है, तो यहाँ पे कोई न्यू अपडेट नहीं है। बाकी टी ए थर्टी फाइव में लास्ट डे 1.13% ऊपर आके क्लोजिंग देखने को मिला। तो दोस्तों वीडियो को ख़त्म करने से पहले एक बार मैं आपको समझा देता हूँ कि कल कौन-कौन सी वीडियो आएगा, मैं आपको एक बार थोड़ा लिख के देता हूँ। सैटरडे, उसके बाद हो गया आपका संडे, ठीक है। सैटरडे के दिन ये जो मैं आपको लिख रहा हूँ ना, ये 10:30 की वीडियो, ठीक है। तो कल दोस्तों IREDA कवर वीडियो आएगा 10:30 पे, और संडे के दिन दोस्तों नॉर्मल जैसे आता है मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट, वो हम कवर करेंगे रात 10:30 की वीडियो में। बट उसके पहले भी दोस्तों नजर रखना, चैनल के साथ जुड़े रहना, क्योंकि और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो हम कवर करेंगे इसी चैनल के ऊपर। बाकी दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।